Hey guys, welcome back to Power Drag आज बात करने वाले हैं महिंद्रा की तरफ चाने वाली लगबग 10 नही गाड़ियों के बारे में जिन में से काफी जारी कार को 2020 फैस्टिव सीजन पर लॉंच कर दिया जाएगा और जो बागी कार से उनको 2021 में आप लोग ले सकते हैं अगर आपका प्लान बनने की हाँ अभी हम थोड़ा वेट करेंगे अगले साल तक हमें नहीं कार लेनी है तो आप लोग वेट कर सकते हैं और आज की लिस्ट में दिखाए जाने वाली 10 गाड़ियों में से किसी भी आप एक कार को अपने रिक्वार्मेंट के साब से कंसीडर भी कर सकते हैं तो चलिए मैं वीडियो को यहाँ पर शुरू करता हूँ नंबर फर्स्ट कार है वो है महिंद्रा XUV 4W आप सभी लोग जानते हैं कि जो महिंद्रा की XUV सिरीज वाली कार है वो सेंग्यों कंपनी की टिवोली कार्स के उपर बेश्ड होती है जैसे कि XUV 3W है वो सेंग्यों की टिवोली के उपर बेश्ड है XUV 4W टिवोली XLV के उपर बेश्ड रहने वाली है सो बेसिकली इस कार के अंदर आप लोग को 7 सिटिंग की कपैसिटी देखने के लिए मिलेगी प्राइजिंग की बात करी जाए तो लगबग 11 लाग रुपे से लेकर 17 लाग रुपे तक इस कार की प्राइजिंग रहा सकती है फीचर्स की बात करने से पहले एक बारी इंजिन की तरफ नजर डालें तो इस कार के अंदर आप लोग को 1.5 लिटर का टर्बो चार्ट डीजल इंजिन देखने के लिए मिलेगा और अरूंड 130 होर्स पाउर वो आपको निकाल के दे देगा 60 स्पिट की मैन्वल प्रस आटोमेटिक ट्रांसमिशन कार के अंदर आप लोगो महिंदरा ओफर करने वाला है अब बात करते हैं इस कार के अंदर आप लोगो एक स्वी थी डबलो से ज़्यादा क्या फीचर्स देखने के लिए मिलेंगे जैसे कि अब आप लोगो को इस कार के अंदर heated और ventilated front की seat, panoramic sunroof, all wheel disc brake, heated OR VM और rear passengers के comfort के लिए AC vent, front passengers के comfort के लिए separate AC vent जिसको आप dual zone AC भी कहते हैं तो यह सारे फीचर अब आप लोगो को इस कार के अंदर देखने के लिए मिल जाएंगे साल से इंडिया के अंदर राच करने वाली काड़ी Scorpio, Scorpio का जो भी BS6 variant आया है, अगर आप लोग चाहते है purchase करना कुछ emergency है तो आप उसकी तरफ जाओ, वहना तो मैं आपको यही recommend करूँगा कि थोड़ा सा wait कर लो, Scorpio की जो next generation को महें इंदरा launch करने वाला है वो आपको पुर जाते हैं, off-roading capabilities की बात करी जाए तो इसकी जो off-roading capabilities आपको एक number देखने के लिए मिलेगी, इन्होंने BS6 variant में अपना Scorpio का 4x4 variant वाला offer, मतलब model बंद कर दिया था, वह आपको BS6 के बाद जो अब new generation आईगी उसमें आपको 4x4 वाला variant देखने के लिए मिल जाएगा, variant distribution सेम S5 base variant, S7, S9, S11, इसी series के साथ आपको new variants देखने के लिए मिलेंगे, बात करी जाए changes की तो इसके अंदर interior में जो इसका dashboard आप बिल्कुल new premium dashboard देखने के लिए मिलेगा, और सबसे ज़्याद इस बार धिया जाएगा इसकी build quality के उपर, क्योंकि पिछली बार global end cap में Scorpio के जो rating अच्छी नहीं थी, आपकी बार जो इसकी build quality रहेगी, वो कहीना कहीं XUV3W से inspire रहेगी, तो solid build quality के साथ आपको new Mahindra score के देखने के लिए मिलेगी, बात करी जाए changes की तो इसके अंदर अब आप लोगो new features देखने के लिए मिलेगी, careless entry plus push start stop, उसी के साथ काफी बड़ा infotainment screen कार के अंदर आप लोगो electric sunroof, head up display और जहां तके कार के अंदर आप लोगो electronically adjustable front की driver seat भी देखने के लिए मिल सकती है, third row of seat में आपको बहुत बड़ा change देखने के लिए मिलेगा, अब आपको side facing seat नहीं, front facing seat देखने के लिए मिलेंगी, महिंद्रा की 2-3 कार में side facing आती थी, अब समय महिंद्रा पर अपनी front facing दे रहा है, जिससे की कार के अंदर जो दोनों passengers का lag room में उसका problem resolve होगा, और उसी के साथ साथ कार के अंदर practicality enhance होगी, आगे बढ़ते लिस्ट में हमारी next car की तरफ, उससे पहले एक बरस का price देख लेते हैं, current में जो इसका price आ रहा है, लग फ़वी 5W की थोड़ी बहुत याद जरूर दिलाएगी, मगर यह उसका एक upgraded version आप लोग कह सकते हैं, जो की 5 sitting की capacity के साथ कार आपको देखने के लिए मिलेगी, pricing की बात करी जाए तो लगबग लगबग XUV5W के आसपास इसका price रहाएगा, तो आप लोग 15-17 लाग रुपे के असपास इसका price estimated एक price लगा सकते हैं, और वहीं अगर थोड़ा engine specification की बात करी जाए तो इस कार के अंदर आप लोग को 2.2 लिटर का mHawk diesel engine इस कार में देखने के लिए मिलेगा, पावर आउट्पुट के लिए वो काफी बढ़ी है, 210 bhp की पावर निकाल देता है, टॉर्क की बात करी जाए तो 330 Nm का torque भी निकाल देता है, transmission की बात करी जाए तो कार के अंदर आप लोग को 6-speed की manual प्लस automatic transmission कार में देखने के लिए मिल जाएगी, tire size कार का आप लोग को काफी बड़ा मिलेगा, लगबग 18 inches तक के आपको इसके अंदर tire मिलेंगे, 220 mm की ground clearance देखने के मिल सकती है, तो easily अगर आप लोग थोड़ी बहुत off-roading करना चाहे तो वो चीज भी आप लोग इस कार से कर सकते हैं, हलागि अभी जितनी news आउस से यही पता है, चला है कि कार front wheel drive है, so let's see, क्या पता है इस कार के अंदर आप लोग को 4 wheel drive भी देखने के लिए मिल जाए, और अगर और ही कुछ इसके थोड़े बहुत features की बात करा जाए, तो जैसे कि इसके अंदर आप लोग को 6 speaker का का काफी जबरदस्ट music system देखने के लिए मिलेगा, और ये पूरी की पूरी XUV-5W, जैसी ही आपको देखने के लिए लगने भी वाली है, तो चलिए, आगे बढ़त जाए, तो इसके एक्स्टिरियर में आप लोग को प्रॉपर LED लाइट देखने के लिए मिलेंगे, रीडिजाइन बंपर और न्यू फॉग लैम की आपको हाउसिंग देखने के लिए मिल सकती है, साइट प्रॉफइल में आप लोग को सिरफ इसके न्यू डिजाइन के अलो देखने के लिए मिलेंगे, बागी साइट प्रॉफइल में कोई चेंजिस नहीं है, अगर रियर की तरफ बात करी जाए तो रियर में आप लोग को LED लाइट देखने के लिए मिल जाएंगे, जहां तक है एक्स्टियू फाइब डबलो के डैमेंशन के साथ यहां पे महिंद इंस्ट्रुमेंट कंसोल, इस्टेरिंग मॉंटेट कंट्रोल, न्यू डिजाइन का डैशबूर्ट जिस पर आप लोग को वुडन फिनिच देखने के लिए मिलेगी, जिसकी क्वालिटी काफी ज़्यादा प्रीमियम होगी, कार के अंदर आप लोग को 6-speed की मैनवल प्लस, 6-speed की automatic transmission, cool glow box और उसी के साथ साथ आप लोग को cool armrest भी देखने के लिए मिलेगा, और जो कार के interior में IRVM रहेगा, वो भी आपको auto diminish वाला offer करे जाएगा, जो कि आपको रात में कफी ज़दा help करेगा, अगर इसकी sunroof के बारे में बात करी जाए तो आपको महिंद्रा की XUV- इसके competitors भी अब आप लोग को panoramic sunroof offer करते हैं, जैसे कि MG Hector हो गई, Tata Harrier हो गई, या फिर आप लोग इसके competition में काफी लोग Hyundai Creator को भी लेते हैं, हाला कि इसके साथ competition बनता नहीं है, मकर काफी लोग कर लेते हैं, अपने इसापचा अगर उनका लेने का प्लान होता है तो, इ 78,000 रुपेज का price बढ़ने की expectation है, और जो पहले features मिलते थे वो सारे आपको अभी भी देखने के लिए मिलने वाले हैं, तो आगे बढ़ते हैं लिस्ट में हमारी next car की तरफ, यह हमारी third car है, Mahindra XUV3W EV, यह आप सभी लोग जानते हैं, Auto Expo 2020 के अंदर, Mahindra ने अपनी XUV3W EV का electric variant showcase करा था, Auto Expo में, और इस car की pricing लगबग 15,000,000 से लेकर 17-18,000,000 रुपे के असपास रहेगी, जो की थोड़ी costly आप लोगो को लग रही होगी, तो हादे को थोड़ी costly तो है, बागी अगर launch rate की बात करी जाए तो 2021 के second half तक इस car को launch कर दिया जाएगा, expect कर सकते हैं कि अ 6-7 साल तक की उसकी warranty आपको मिलने वाली है, और अगर उसी के साथ मैं बात करूँ, इसकी rival, Tata Nexon की, तो उसके अंदर भी आप लोगो सेम बैटरी बैटरी देखने के लिए मिलेगी, रेंज के अगर बात करी जाए तो लगबख 300 किलोमेटर तक कि यहाँ पे आप लोगो मह साब से, आप Fast Charging और Slow Charging दोनों कार के अंदर मिल जाएगी, जिसको हम AC Charging और DC Charging भी कहते हैं, अभी Depend आपके उपर करता है, आपको किस से चार्ज करना है, Fast Charging से कार आपकी लगबख 40-45 मिनिट में 0-60 या 80% कार आपकी चार्ज हो जाएगी, Automatic Transmission के साथ कार देखने के लि को पसंद आएगी, और आप में से काफी सारे लोग इस कार को लेना भी चाहेंगे, मैं बात कर रहा हूं आप लोगों से Electric KUV One Double के बारे में, तो महिंद्रा ने इस कार को भी Auto Expo के अंदर शोकेस करा है 2020 में, तो इसकी प्राजिंग जो लगबख रहने वाली है, 8,28,000 प्राजिंटर भी कवर कर लेती है, तो वो भी एक बैड ऑप्शन नहीं रहेगा मेरे साब से, और अगर आप लोग शायसे एकनॉमी पर जादर ट्रेवल करें, तो शायद और भी आपकी जो रुनिंग है जादा हो सकती है, बाकि इस कार को जो लॉंच करा जाने वाला है, इ जैसे कुछ स्टेंडर सेफटी की बात करो तो कार में आपको रियर पार्किंग सेंसर, डूल फ्रंट एयर बैग, फ्रंट सीट बेल्ट अलर्ट, ओवर स्पीडिंग अलर्ट और ABS, EBD जैसे फीचर कार में आपको स्टेंडर बेस विरिंट से देखने के लिए मिल जाएंगे डिजाइन के अंदर, लुक के अंदर, डायमेंशन के अंदर कोई चेंज नहीं आने वाला है, सारी के यूवी वंडबल हो वाली ही रहेंगी, बस जादे जादा फरक क्या पड़ेगा इसके अंदर, थोड़ा बहुत आपको एक्स्टीर में चेंज देखने के लिए मिल कड़ा मुकाबला पेश कर सकते हैं इंडन मार्केट के अंदर, अब बाकि आपकी के यूवी वंडबल है, यह भी आपकी AC-DC चार्जिंग दोनों सपोर्ट करेगी, और AC-DC मतलब की फास्ट चार्जिंग और जो आपकी नॉर्मल चार्जिंग होती है, वो आपकी अगर 0-80% चार्ज हो जाएगी 60 मिनट के अंदर-अंदर, मगर यह चार्जिंग होगी सिरफ आपकी फास्ट चार्जर से, अगर आप नॉर्मल चार्जर से करेंगे तो वहाँ पर आपका वही 6-7 गंटे, 8 गंटे का टाइम बैटरी लेगी और चार्ज हो जाएगी, मेरे साब से अगर आपको सिटी में ड्राइफ करना है, ओफिस वगर जाना है, तो यह कि बैस्ट आप्शन आप लोग के लिए रह सकता है, आप लोग इसके लिए भी एक बारी वेट कर सकते हैं, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं लिस्ट में हमारी नेक्स्ट और आज की वीडियो की लास्ट का बनाने वाला है, जैसे कि इस कार की कुछ स्पैसिफिकेशन बताइए, जो कि इस प्लैट्फॉर्म पे रहने वाली है, इसमें आपको डूल इलेक्रिक मोटर देखने के लिए मिलेगी, जो आपके टायर को फुल टाइम ओल विल ड्राइफ सिस्टम के ओपर ड्राइफ करेग तो यह अन्बिलीवबल बात है कि मतलब एक इलेक्रिक कार पेट्रोल डीजल कार से भी जल्दी मतलब 0200 कवर करने वाली है, तो यह एक बहुत बड़ा थम्स अप हो सकता है इस कार के लिए है, दूसरा अगर बात करी जाए इस कार की तो 200 किलोमेटर पर आर तक कि इसको टॉ वीडियो देखी होंगी, तो देखते हैं जो महिंदरा की और अपकमिंग कार्स है, जिनको महिंदरा बहुत ही जल्दी 2020 के अंदर या 2022 के अंदर, 3 के अंदर जब भी लाँच करेगा, तो उन कार्स के अंदर आप लोग को यह वाली टेक्नोलोजी यह वाली फीचर्स देखन के लिए मिल सकते हैं, और यह काफी ज़्यादा एक्साइटिंग प्रोडक्ट है, जा हमने इसको देखा तो अटो एक्सपो में सीरियत ले लिटरली हम लोग भी इसकर के काफी ज़्यादा फैन हो गए थे, बागे आप लोग देखी सकते हैं कि इसके डोर्स वगरा कैसे अमेजिंग चीज बन जाती है, तो इस वीडियो में आप लोग को मैंने पांच कार बताई हैं, सारी की सारी ब्रेंड न्यू थी, अगर अच्छा लगा हो वीडियो, इन्फरमेटिव या फिर कुछ भी लगा हो, तो प्लीज एक छोटा सा लाइक करके जाना, चैनल को सब्स इस वीडियो को एंड करते हैं, मिलता हूँ आप लोगों से ऐसी किसी और अमीजिंग वीडियो में, तब तक के लिए, बाइबाइ, टेक केर, एंड सीया, साइनिंग ओफ